अस्सलाम वालेखुम आप देख रहे हैं कुकवेत अली तो आज हम बनाएंगे बची हुई दाल का पराथा तो बहुत ही स्पेशल रेसिपी है तो सबसे पहले यहाप है हमने लिए एक कप दाल यह दाल हमारी रात को हमने बनाई थी तो बच गई थी तो हमने सोचा इससे नई रेसिपी तयार करते हैं और हमने ट्राय की तो बहुत मज़ी बनी और सोचा कि आपके साथ भी उसकी रेसिपी शेयर करते हैं तो सबसे पहले एक कप दाल है इसको हमने चूले पे रखके एकदम ड्राय कर लिया है खुशक कर लिया है इस तरीके से आपने भी ऐसा ही करना है गुटि कुटी क бол shakeूछ और इसके के नितर एड़ करने के आपने like कि Wa午 कबसुआ और इसके के मअगते मेडा आपने अहीfunded नहीं की सिथिया इसके मेडा कि अपने पूरी रेसिपी को मोन wichtig कै और आपने अच्छी तरह mix करने के बाद हमने क्या करना है इसको अच्छी तरह से गूल लेना है बहुत ही असानी से गूल जाएगा तो जैसे नॉर्मली हम गर में रोटियों की डो तयार करते हैं उसी तरही के कि इसकी भी डो तयार होगी तो जैसे हरी मेट्स निकलिया है उसका हमने अलैदा कर दिया है क्योंकि वो हमें नहीं चाहिए इस रेसीवी में तो अब हमने क्या करना है इस साइस का देखें पेड़ा बना लेना है सबसे पहले यह देखें एक खुशूरा सा गोल सा पेड़ा बना ले सबसे पहले और अब इस तरीके से हम इसको बेलेंगे सबसे पहले हम मैदा डस्ट कर देंगे और पेड़ा रखेंगे अब और इसको जैसे नर्मली रोटिओं को पराठा को बेलता है उसी तरीके से इसको बेल लेंगे जादा पतला भी नहीं बेलना अर इस दोरन आप चैनल पर नया है तो प्लीस चैनल को सब्सक्राइब करते हैं यह बहुत ज़रूरी है आपने भी ऐसे ही करना है सेम यह देंगे इस तरीके से चारों तरफ हमने इसके सुराक कर देने और अब हम चलते हैं इसकी सिकाई की तरफ इसकी पकाई की तरफ तो देंगे कितना खुबसूरत सा पराटा तयार हुआ है और अब हम इसको सेक लेते हैं गी फ्राइंग के लिए इसके एड़ करेंगे वंटेबिल स्पून कोकिंग वाइल कि अज़े पराटम को शेखते हैं जैसे हमारी डाल और पहले से पकी हुई है तो ज़से बस आटा है उसको थोड़ा समने पगाना है और खुबसूरा सा इसको गोल्डेन सा कलर देना है तो साइट चेंज कर देंगे और दूसरी साइट से भी ऐसा गोल्डन सा कलर लेकर आ जाएंगे और जब आप एक बारी रैसीबी बनाएंगे न तो आप इंशालों जरूर दुआएं देंगे यह देगे कितना खुबसूरा सा कलर आ गया है और अब हम इसको डिशाउट कर लेंगे और जी तरीके से जितने आप बनाना चाहें वैसे तयार कर लेंगे तो बहुत ही जबरदस्ती हमारी रैसीबी तयार है इसके उपतर बड़ा सा खुश्बू के लिए जाएके के लिए देशी ही लागा देंगे यह ज़्यादा जरूरी नहीं है अगर आपके अवेलेबिल है तो आप कर लें मैंना कोई मसला नहीं है इसको ऐसे ही सर्फ कर दें नहीं या चाहर वगरेर अससर्फ करें बहुत जबरदस्ती रैसीपी है आप इसको नाश्aimeने में खाएं ब्रैकफास्ट में खाएं जो आपको दिलनार जब खाएं इसको बहुत जबरदस रैसीपी है आज़ की और आज की रैसीपी तो बहुत स्पेशल है आप समये बिए जरूर लाइक करेगा तब तक के लिए अल्लह हाफिज